Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी बिल्कुल ठीक होंगे गाइस। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हमारी चंबा का मिंजर फेयर, जो अभी इस साल दो साल के बाद हो रहा है, क्योंकि ये वैसे तो ये हर साल होता था बट कोविड के चलते अभी दो साल के बाद हो रहा है। तो आज मैं अपने हस्बैंड के साथ आई थी मार्केट में और आप सभी को बताया था लास्ट टाइम कि फ़ंक्शन है घर में, तो उसका कुछ सामान लेने के लिए था बचा हुआ, तो उसके लिए मैं और मेरे हस्बैंड आए थे मार्केट में। तो उसके चलते थोड़ी देर हमने सोचा देख भी आते हैं क्या क्या सामान लगा हुआ है, क्या क्या शॉप लगी हुई है। तो यहाँ पे तीन मतलब शॉप्स, तीन मार्केट लगी हुई है बड़ी बड़ी। जो हमारा मेन चंबा का बाज़ार है, जहाँ पे बड़ा सा हमारा जो ग्राउंड है, यहाँ पे बहुत ही बड़ा पंडाल लगे होते हैं, दो या तीन। एक यहाँ स्टार्टिंग में हम कहते हैं यहाँ पे दिल्ली मार्केट, जो शुरू से ही स्टार्ट होती है, वहाँ पे भी दुकानें लगी होती हैं, बीच में होते हैं। ये जो बड़ा सा पंडाल है उसके बीच में अभी है, यहाँ पे बड़ी सारी शॉप लगी हुई है, बहुत ही ज़्यादा शॉप है यहाँ पे और हर एक चीज़ अवेलेबल है जो आपको चाहिए होता है। जो भी डेली वेज के ड्रेसेस हैं, ये देखिए कितने अच्छे सूट लगे हुए हैं यहाँ पे, सूट अवेलेबल हैं। हमारे यहाँ पे बेडशीट वगैरह है, शूज़ हैं, सैंडल्स हैं, इयररिंग्स हैं, मतलब हर एक मार्केट का सामान जो हम लोग अपनी दुकानों से लेते हैं वो यहाँ पे सेल में लगे हुए हैं। काफ़ी अच्छे आए हुए हैं इस बार। और ये देखिए प्यारे प्यारे से इयररिंग्स लगे हैं, मैंने इनके प्राइस भी पूछे तो कुछ फिफ्टी के हैं, कुछ हंड्रेड के हैं, तो काफ़ी अच्छे रेंज में हैं। और मेले में है तो थोड़ा बहुत बार्गेनिंग का काम तो चलता ही रहता है, तो वो भी हम लोग करते हैं। और मैं बच्चे बच्चे को छोड़ के आई थी तो मेरे पास थोड़ा ही टाइम था, तो मैंने चलते चलते थोड़ा बहुत ही सामान अपने लिए ख़रीदा था। और जैसे आपको देख रहे हैं ट्राउज़र वगैरह, नाइट सूट वगैरह, नाइट वे के सारे कपड़े जो भी आप लोग चाहिए वो अवेलेबल होते हैं। और यहाँ पे सिमे के पापा अपनी सिमे के लिए कॉटन कैंडी लेने लगे थे, तो वो यहाँ पे कैंडी वाले के साथ खड़े हो गए थे लेने के लिए। तो वो उसको देख रहे थे क्या क्या चाहिए, और मैंने उनको कहा कि एक ही लीजिए, और उन्होंने दो ले ली। तो जब तक ये इनके साथ लगे थे तो साथ में ही एक बहुत ही सुंदर इयरिंग्स की शॉप लगी थी, तो मैं वहाँ पे चले गई थोड़ा बहुत शूट करने के लिए और कुछ इयरिंग्स अपने लिए भी पसंद करने के लिए, मुझे चाहिए भी था। और काफ़ी अच्छी शॉप थी और बड़े ही अच्छे इयरिंग्स यहाँ पे लगे हुए थे। और यहाँ पे कुछ सामान देने के लिए मैं वापस आ गई थी बैग में डालने के लिए। और रश काफ़ी ज़्यादा होता है, काफ़ी ज़्यादा दूर से लोग आए होते हैं, तो अपना सामान का थोड़ा बहुत ध्यान रखना पड़ता है, नहीं तो इधर उधर होने का भी डर रहता है। तो यहाँ पे मैं कॉटन कैंडी डाल रही थी और मैंने अपना फ़ोन भी हाथ में ही पकड़ा था, तो थोड़ा बहुत वो भी शूट हो गया था। और सामान का ऐसा है कि हम लोग भी काफ़ी कम सामान घर से लाए थे, मतलब जो भी था छोड़ने के लिए वो था और, और वहीं पे लिया था। देखिए कितने प्यारे इयरिंग्स है, बड़ी ज़्यादा सुंदर है। और आप लोग चाहो तो अपने सूट के साथ कलेक्ट भी कर सकते हो, जो भी आपको अपने सूट के साथ चाहिए होगा मैचिंग, वो यहाँ पे सूट के साथ भी आप लोग कर सकते हो पेयर। और इसके साथ एक और शॉप लगी है, इसके साथ में ही एक तरफ़ तरफ़ से राइट साइड में है। तो यहाँ पे भी सभी इयरिंग्स है, बड़े ब्यूटीफुल हैं। और इतना मेरे पास टाइम नहीं था कि मैं एकदम से रुक के अच्छे से इनको देख सकूँ, इसीलिए मैंने चलते चलते थोड़ा बहुत शूट किया। और यहाँ पे एक बड़ी सुंदर फ्लावर की शॉप थी, बड़े अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे फूल थे, तो थोड़ा बहुत ये भी दिखा दिए, बड़े अच्छे होते हैं यहाँ पे, हम लोग भी काफ़ी लेते थे। और अभी मैं और मम्मी साथ में नहीं थे, जिसके चलते नहीं किया। अगर हम साथ में होते तो मैं और मम्मी ज़रूर यहाँ पे शॉपिंग करते। तो अभी कुछ शॉप लग रही थी क्योंकि हम स्टार्टिंग में ही गए थे, बीच बीच में कोई शॉप की जगह खाली भी थी तो वो भी लगनी बाकी थी। तो यहाँ पे बैग्स भी हैं, काफ़ी अच्छे हैं और मुझे भी लेने थे। और यहाँ पे बर्तन वगैरह के सभी किचन का सामान भी आपको यहाँ पे मिलेगा, हर एक चीज़ है, आप लोग जैसे मर्जी देख के ले सकते हो। ये देखिए यहाँ पे भी एक इयरिंग्स वाला लड़का खड़ा था, जिसे मैंने पूछे कितने के इयरिंग्स है, तो इसने मुझे बताए हैं जो ऊपर वाले हैं वो हंड्रेड के हैं, ये जो मैंने टच किए थे वो हंड्रेड के थे, उसके नीचे वाले जो हैं वो फिफ्टी के हैं। तो काफ़ी अच्छे हैं, मतलब लाइट वेट भी हैं और साथ में अपने ड्रेस के साथ थोड़ी देर डालने के लिए भी अच्छे रहते हैं। तो कुछ ये देखिए यहाँ पे एरिया थोड़ा खाली है, स्पेस है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे अभी दुकानें लगनी बाकी है। हम स्टार्टिंग में गए थे, अभी तो दुकानें लग गई हैं पूरी तरह से, तो पूरा ही अभी मार्केट फुल है, काफ़ी ज़्यादा रश होता है। और शाम के टाइम काफ़ी ज़्यादा रहता है रश, क्योंकि जो भी चंबा के लोकल हैं लोग हैं वो भी आ जाते हैं। अभी तो जैसे गांव के दूर दूर के होते हैं लोग वो आते हैं दिन के टाइम में, और रात के टाइम में, इवनिंग के टाइम में काफ़ी ज़्यादा रश रहता है। और जो लोकल यहाँ पे अभी मिंजर के टाइम में जो फंक्शन वगैरह भी हो रहे हैं, रात को प्रोग्राम रहते हैं, उसके चलते भी काफ़ी ज़्यादा रश रहता है शाम के टाइम में। अभी थोड़ा कम है, पर जैसे जैसे इवनिंग का टाइम होता जाएगा वैसे वैसे रश भी बढ़ता जाएगा। तो यहाँ पे लड़कों के भी काफ़ी अच्छी वैरायटीज़ हैं, मतलब नाइट वेयर भी हैं, ट्राउज़र वगैरह हैं, जैकेट्स वगैरह हैं, अब सब कुछ अवेलेबल है। मतलब देखने के लिए टाइम चाहिए होता है, सबसे मेन बात यही है। अगर आपके पास ये टाइम है अच्छे से तो आप लोग आराम से देख सकते हो और अपनी पसंद से कुछ भी ले सकते हो। तो मैंने भी अपने लिए कुछ कुछ चीज़ें ले ली थी जो मुझे चाहिए थी ज़रूरी वाली, और भी काफ़ी कुछ था लेने के लिए, लेकिन इतना ज़्यादा मेरे पास टाइम नहीं था तो मैंने नहीं लिया। ये देखिए यहाँ पे झूले भी लगे हैं, बच्चे वगैरह काफ़ी इंजॉय करते हैं। और मेरी सीमा भी जब भी आती है फैमिली के साथ तो यहाँ पे ज़रूर आती है, और वो झूले वगैरह झूलने में काफ़ी ज़्यादा पसंद करती है वो। तो हर एक चीज़ है, छोटी छोटी चीज़ों से लेके बड़ी बड़ी चीज़ होती है यहाँ पे मिंजर में। तो ये दस दिनों तक चलती है, वन वीक तक फंक्शन वगैरह होते हैं, रात को नाइट प्रोग्राम्स होते हैं, उसके बाद कुछ दिन के लिए ये चलते रहते हैं मेला। और चलिए कुछ खा पी लेते हैं, उसके बाद आगे के शॉपिंग करते हैं।
तो डोसा खाया आप लोगों ने देखा होगा, उसके बाद हस्बैंड ने कहा मुझे पीना है नींबू पानी, तो यहाँ पे हम आ गए थे। और गर्मी काफ़ी ज़्यादा है तो थोड़ा बहुत ठंडा ठंडा खाने पीने का दिल रहता है। ये देखिए हमारा चंबा कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है अभी, मतलब काफ़ी अच्छा है। और बरसात के मौसम में बारिशें भी हो रही है साथ में, तो जिसके चलते थोड़ा बहुत दिक्कतें आती हैं, इन दुकान वालों को भी आती है, पानी भर जाता है काफ़ी ज़्यादा। तो उन्होंने अपना कुछ थोड़ा बहुत अरेंजमेंट रखा होता है। और ये देखिए लोग भी थोड़े नीचे बैठे हुए हैं क्योंकि अभी ये जो बड़े बड़े यहाँ पे पेड़ लगे हैं साइड में पीपल के, तो उसकी छाँव आती रहती है, तो यहाँ पे इजीली बैठ भी सकते हैं थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए, क्योंकि काफ़ी बड़ी मार्केटें होती हैं तो वहाँ पे घूमते घूमते थक लग जाती है, काफ़ी ज़्यादा वीक फील होता है। तो थोड़ी देर यहाँ पे खुले में बैठ के थोड़ी ठंडी हवा लेने के बाद हम लोग फिर से आ गए थे अंदर। और मैंने कुछ लेना था तो मैं और हस्बैंड फिर से वापस आ गए थे। एक दो बार राउंड लगाने के बाद जो कुछ मतलब पसंद आ गया था वो लेने के बारे में सोच रही थी मैं, और हस्बैंड ने आज कुछ नहीं लिया, वो कह रहे थे कि अभी तू ही ले ले जो तुम्हें चाहिए, उसके बाद ले लेंगे हम। तो यहाँ पे मुझे दिख गया था पॉपकॉर्न वाला, क्योंकि मम्मी और भैया घर में ही थे तो उनके लिए और तो कुछ खाने लायक नहीं होता, मतलब फास्ट फूड है और फास्ट फूड ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं हमारे घर में सभी, तो थोड़ा बहुत खाते हैं लेकिन इतना ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पे पॉपकॉर्न मिले तो सिम्मे भी पसंद करती है, तो मैंने इनको कहा कि पॉपकॉर्न ले चलते हैं, बच्चा भी खुश हो जाएगा और साथ में मम्मी भी खा लेती हैं अच्छे से। तो यहाँ चलते चलते मैं आपको थोड़ा बहुत शूट करके दिखा रही हूँ, साथ में जो सूट्स वगैरह हैं, नाइट वेयर है और ट्राउज़र हैं।
अच्छे हैं, लाइट लाइट हैं, जैसे होता है डेली वेज के लिए वैसे वैसे कपड़े हैं, अच्छे हैं और काफ़ी बजट में है, वो भी है। तो यहाँ पे पॉपकॉर्न वाले शॉप में आ गए थे हस्बैंड और यहाँ पे पॉपकॉर्न ले रहे थे तो मैं इनको कह रही थी कि चेक लीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि अभी बरसात के मौसम में होता है कि ख़राब हो जैसे लगते हैं। तो उनको मैंने चेक करने के लिए कहा तो वो चेक करके देख रहे थे और मैंने कहा देखिए नमक ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो वो भैया जो था वो डाल रहे थे साथ में, तो यहाँ ये पैक करवा रहे थे। तो मुझे यहाँ पीछे एक और शॉप दिख गई थी और मैं बस अब इस शॉप में जाने के बारे में ही सोच रही थी। तो मैंने अपने हस्बैंड को कहा कि आप यहाँ पे इनको पैक करवाइए, तो यहाँ पे साथ में एक शॉप है तो मैं वहाँ कुछ देख के आती हूँ, कुछ अपने लिए मिलता है या नहीं। चूड़ियों की शॉप थी यहाँ पे और मुझे कुछ चूड़ियाँ चाहिए भी थी और साथ में दो शॉप साथ में थी, तो मैं थोड़ा देख रही थी कहाँ जाऊँ। तो यहाँ पे मैं गई क्योंकि यहाँ पे चमक धमक कुछ ज़्यादा लग रही थी, तो यहाँ पे मैं चली गई। काफ़ी सुंदर चूड़ियाँ थी और बड़े बड़े से कड़े जो होते हैं वो भी थे। तो मतलब ऐसा है कि सब कुछ अवेलेबल था, बस चॉइस करने में है बात। और ये जो बड़े बड़े जो हैं आजकल चले हुए हैं, काफ़ी लोगों ने डाले होते हैं, तो मैंने भी इनके प्राइस पूछे तो ये टू हंड्रेड्स के लगाए थे इन्होंने टू। तो ये ये मुझे पसंद आया था, रेड वाला पसंद आया था मुझे एक्चुअली में, तो मैंने कहा ले लेती हूँ या नहीं। पर उसके बाद मैंने सोचा कि मम्मी के साथ अगर आना हुआ तो उनके साथ ही लूँगी, और मम्मी के लिए भी देखा था पर उनका साइज़ नहीं मिल रहा था मुझे। और अभी सावन के टाइम, मतलब सावन के दिन चले हुए हैं, तो सावन की भी कुछ उन्होंने चूड़ियाँ बना के रखी हुई थी, ग्रीन वाली और रेड वाली, साथ में येलो का भी कॉम्बिनेशन बनाया था। काफ़ी अच्छी थी, मतलब घर में डालने के लिए भी अच्छी रहती है और काफ़ी पसंद आई मुझे। जहाँ पे चूड़ियाँ एकदम चमक चमक वाली थी और देखते ही जैसे आँखों में ना जैसे लग रही थी कि हाँ बड़ी सुंदर है, प्यारी हैं चूड़ियाँ। तो ये देखिए जैसे सावन में डालने के लिए अच्छी थी चूड़ियाँ, काफ़ी अच्छी थी और काफ़ी लेडीज़ यहाँ पे आ भी रही थी और पसंद भी आ रही थी चूड़ियाँ। मुझे भी आई थी लेकिन मैंने अभी ली नहीं क्योंकि मैंने कहा मम्मी के साथ आऊँगी तो ट्राई करूँगी, अदरवाइज़ तो मैं अकेले भी ले सकती थी, लेकिन मम्मी की भी चॉइस होनी चाहिए। तो ये था मतलब सब कुछ जो थोड़ा बहुत मैंने लिया अपने लिए। तो यहाँ पे और भी बहुत सारी चीज़ें थी लेने लायक, लेकिन मैंने नहीं ली क्योंकि जो चीज़ें पहले से थी वो मैंने नहीं ली। हाँ कुछ कुछ ऐसे था जिनकी ज़रूरत थी वो मैंने लिए हैं। पर्सेस वगैरह बैग्स हो गए वो लिया है, थोड़ा बहुत सिमिया के लिए लिया था और बहुत ज़्यादा नहीं लिया क्योंकि अभी शॉप की जगह खाली थी तो दुकानें लग ही रही थी, मैं स्टार्टिंग में ही चली गई थी। तो एक दो दिन में ये कंप्लीट हो जाएगा काम, उसके बाद पूरी मार्केट भर जाएगी। तो अगर जाना हो तो आपके साथ शेयर करूँगी वीडियो। और अच्छा था, मतलब लोग आना शुरू हो गए हैं और काफ़ी सामान लोग लेना भी शुरू कर रहे हैं। और ये दस दिनों तक मैंने जब आपको बताया वन वीक तक चलता है ये मेला, मतलब जो मर्जी आप लो <laughs> शाम तक रहती हैं शॉप वाले सभी भैया जो हैं ये खुले रहती हैं शॉप। और सभी दुकानों में सामान काफ़ी अच्छा आया है और अच्छे प्राइस हैं, मतलब बजट में है।
तो बड़ी दिन तक ये चहल पहल रहेगी हमारे चंबा में, अंतर्राष्ट्रीय मिंजर मेला कहा जाता है यहाँ पे तो ये हर साल होता है। तो अभी बस हम जाने की तैयारी में ही थे तो आज का व्लॉग मैं यहीं पे क्लोज़ करने वाली हूँ। गाइस प्लीज़ आपसे भी से रिक्वेस्ट है, वीडियो ज़रूर पूरा वॉच करें और कैसा लगा वो भी मुझे बताना है कमेंट में। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय करूँगी और प्लीज़ कनेक्ट रहिए और कमेंट ज़रूर करना।